दोस्तों, टेलीविज़न स्टार Disha Parmar और उनके हस्बैंड Rahul Vaidya, जो कि एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ सुनाई है अपने फैंस के लिए। दोस्तों, आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, इन दिनों अपनी छुट्टी को एंजॉय कर रही हैं बाहर Disha Parmar और Rahul Vaidya. Rahul Vaidya और Disha Parmar की बात की जाए तो जल्दी ही इनके घर में एक नन्हा मेहमान आने वाला है। दोस्तों, आपको बता देना चाहता हूं कि हाल ही में ही Rahul Vaidya ने खतरों के खिलाड़ी में नजर आए थे और बिग बॉस चौदह में तो Jasmin Bhasin और aly Goni के साथ नजर आए थे। दोस्तों, आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि aly Goni और Jasmin Bhasin हमेशा Rahul Vaidya को काफ़ी सपोर्ट करते नजर आए थे, लेकिन जल्द में एक खुशखबरी और मिल रही है जिसमें Rahul Vaidya की पत्नी Disha Parmar एक बच्चे को जल्द ही जन्म देने वाली हैं। दोस्तों, इस जानकारी को खुद Rahul Vaidya की पत्नी Disha Parmar ने खुद जारी किया है अपने फैंस के लिए। आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि Rahul Vaidya एक ऐसे शख्स रहे हैं जो वाकई में अपनी पत्नी के लिए बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, क्योंकि आपको बताना चाहता हूं बिग बॉस चौदह के अंदर Rahul Vaidya ने Disha Parmar को खुद बिग बॉस के घर से ही प्रपोज किया था, जिसके बाद में बिग बॉस के घर में जाकर Disha Parmar ने Rahul Vaidya के ऑफ़र को एक्सेप्ट किया और शादी के लिए प्रपोजल को स्वीकार करते हुए उन्होंने बता दिया कि जल्दी ही हम शादी करने जा रहे हैं। बिग बॉस के बाद में Rahul Vaidya and Disha Parmar दोनों ही शादी के बंधन में बंध गए और ये इनका चौथा हनीमून है जिसमें Rahul Vaidya और Disha Parmar चौथी बार हनीमून मनाने के लिए जा पहुँचे हैं दूसरे देश। जी हाँ, आप लोगों को बता देता हूँ, इस समय Rahul Vaidya और उनकी पत्नी Disha Parmar अपना चौथा हनीमून मना रहे हैं, लेकिन इन्हीं सभी सभी के बीच में Disha Parmar ने अपने फैंस के लिए और Rahul Vaidya के करीबी फ्रेंड Jasmin Bhasin और aly Goni के लिए खुशखबरी दी है कि जल्दी ही वो माँ बनने वाली हैं। दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you.